हेलो एवरीवन, एक और बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी और गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए। क्या कि बैक टू बैक आप लोगों को वैकेंसीज देखने के लिए मिल रही हैं। जब हम लोग तैयारी कर रहे होते हैं ना तो वैकेंसीज आती हैं तो और मनोबल बढ़ता है कि चलो हम लोग अपना एग्जाम क्रैक कर सकते हैं क्योंकि वैकेंसीज आ रही हैं। तो गाइज यस, इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ एक और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी के लिए जो कि है NIACL के बारे में। NIACL AO का गाइज नोटिफिकेशन आ गया है और बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। आप लोगों को इसमें क्या कैसे फिल करना है, कितनी टोटल वैकेंसी है, क्या एग्जाम पैटर्न रहता है, इस बारे में मैं बात करने जा रही हूँ। तो आप सबसे बोलना चाहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे ऐसे जो इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं उसके नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँच जाए। गाइस NIACL AO के बारे में बात करने जा रहे हैं। टोटल वैकेंसी है गाइस 300। अब आप सब लोगों से बोलना चाहूंगी कि जो बिगनर्स हैं उन लोगों को नहीं समझ में आता है ये फॉर्म हमारे लिए ठीक है नहीं है, हमें फिल करना है नहीं करना है। तो गाइज आप खुद को कैसे जज कर सकते हैं कि आपको ये फिल करना है या नहीं करना है, उसके लिए मैं लाई हूँ एक बहुत ही बेहतरीन mock test. Link description box में है, बिल्कुल फ्री है, आप सब लोग दे सकते हैं। रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कर लीजिए और लॉगिन हो जाइए और मॉक टेस्ट दे के देखो, आप लोग खुद पहचान लोगे। अगर आप लोग के अच्छे मार्क्स आ जाते हैं तो आप लोगों को खुद आएगा कि नहीं यार हमें फॉर्म फिल करना चाहिए, बिकॉज अपॉर्चुनिटीज बार बार नहीं आती हैं। इसलिए आप सब लोगों से बोलना चाहूंगी मॉक टेस्ट देखो और उसके बाद से आप फॉर्म फिल कीजिएगा, क्योंकि आपकी फॉर्म फिलिंग की जो डेट है उसके बारे में अगर मैं बात कर लूँ तो जो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फॉर्म फिल करेंगे और पेमेंट करेंगे उसका वो पूरा होना है आपका 1 सितंबर से लेके 21 सितंबर तक। तो आपके पास अभी टाइम है, इसलिए सब लोग जो भी ये वीडियोस देख रहे हैं मैं सबको बोलूँगी फ्री मॉक टेस्ट है, बिल्कुल लगा के देखिए और आप लोगों को पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, राइट। तो ये तो हो गई आपकी कि फॉर्म फिल की डेट क्या है। टोटल वैकेंसी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि आपकी है 300। बात कर लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है आप लोगों का जानना। तो गाइज आप लोगों का ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए है। ग्रेजुएशन में जो आप लोगों का जनरल वाले बच्चे हैं, ओबीसी वाले बच्चे हैं और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट्स हैं, इन सब आप लोगों को 60% होना चाहिए है ग्रेजुएशन में, और एससी एसटी पीडब्ल्यूडी वालों का 55% होना चाहिए। एज के बारे में बात कर लेती हूँ, एज क्या होनी चाहिए, तो एज आपकी जो रहनी चाहिए वो 21 टू 30 इयर्स की होनी चाहिए है। 21 आप लोग जो कंप्लीट कर रहे हैं वो 1 अप्रैल 2021 तक कंप्लीट कर रहे हो, यानी कि 1 अप्रैल 2021 तक आप लोग 21 इयर्स के हो गए हो। तो आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी अच्छे से। फॉर्म फी क्या है आप लोगों की, फॉर्म फी है guys 600 general OBC and EWS वाले कैंडिडेट्स के लिए और एससी एसटी पीडब्ल्यूडी वालों के लिए है 100 रुपीज़। तो आई थिंक आप लोगों को गाइस चीज़ें क्लियर हो रही होंगी कि NIACL और बैंक आप लोगों को सेम लग रहा होगा, जैसा कि मैं आप लोगों को चीज़ें बता रही हूँ। तो येस गाइस बिल्कुल सेम है, पैटर्न भी इवन सेम है। मैं बात कर लेती हूँ आप लोगों का कि पैटर्न क्या रहता है। तो फेज़ वन, फेज़ टू, फेज़ थ्री होता है, जैसा आपका बैंक में रहता है प्री, मेंस एंड इंटरव्यू, तो बिल्कुल सेम है। प्री में जैसा आपका बैंक में रहता है English, reasoning and quant same इसमें देखने के लिए मिलने वाला है।
और मेंस में आपका एक सेक्शन अलग से ऐड हो जाता है, वो होता है जनरल अवेयरनेस का। बट गाइस एक चीज़ ध्यान से सुन लेना, जनरल अवेयरनेस में जैसा बैंक में आप करते हैं current affairs, statistics part and banking awareness, तो उसके साथ साथ आपको जो इसमें ध्यान देना होता है वो इंश्योरेंस पे, फाइनेंस पे ज़्यादा ध्यान देना होता है, बिकॉज आप सबको पता है इंश्योरेंस का जॉब है, बहुत अच्छा जॉब है गाइज, जॉब प्रोफाइल बहुत ही बेहतरीन है। अगर कहीं आप, आप अपने आप को अच्छे से देखना चाहते हो सेटल हुआ हुआ, तो ये जॉब बिल्कुल आप लोगों के लिए है। अच्छे से प्रिपरेशन करो। फेज सेकंड में एक चीज़ ध्यान रखनी है, इसमें जो एड ऑन होती है वो होता है डिस्क्रिप्टिव पेपर। डिस्क्रिप्टिव भी आता है, डिस्क्रिप्टिव मतलब होता है रिटर्न वाला होगा, आपको करना है मॉनिटर पे ही, ऑनलाइन ही होगा। कीबोर्ड पर आपको प्रैक्टिस अच्छे से बढ़ानी होगी। डिस्क्रिप्टिव में आता है आपका लेटर एंड एसे, उसकी प्रैक्टिस आपको बहुत अच्छे से करनी है। ये सब जब आप लोग अच्छे से क्वालिफाई कर जाते हैं फिर आपका होता है इंटरव्यू, और फिर उसके बाद आप लोग बन जाते हैं उस जॉब के हकदार। और सबसे अच्छी चीज़ है गाइस, सैलरी इसकी क्या है, सैलरी है आपकी सिक्सटी के पर मंथ, यानी कि सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ आप लोगों को मिलता है। बहुत अच्छा जॉब प्रोफाइल है। इवन मैंने आप सबसे बोल भी दिया कि अगर आपको फॉर्म फिल करना है नहीं करना है, वो लोग आप, आप खुद जो है मॉक टेस्ट लगा के देख सकते हो। अगर मॉक टेस्ट में आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो आपका खुद मन करेगा कि यस करना चाहिए। इवन गाइज अगर आप लोग मुझसे पूछते हो तो जब हम लोग प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो जो भी फॉर्म आता है हमें वो फिल करना चाहिए है, तभी हमारी प्रिपरेशन का लेवल यहाँ से यहाँ पहुँचता है, क्योंकि हमें पता होता है एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है और हम लोग कितनी मेहनत करके वो एग्जाम निकाल सकते हैं। तो आई थिंक आप लोगों को सबको इस नोटिफिकेशन के बारे में मैं सारी इन्फॉर्मेशन दे चुकी हूँ गाइज। आप सब लोगों से बोलना चाहूँगी कि अगर कुछ भी डाउट है फिर भी मन में तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इंस्टाग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। टेलीग्राम चैनल पर गाइज हम लोग ऑलमोस्ट 26 के के अराउंड है। आप सब लोग भी जुड़िए जो लोग नहीं जुड़े हुए हैं, क्योंकि वहां पर मैं सारे अपडेट्स आप लोगों को देती हूँ, पीडीएफ सेंड करती हूँ जो कि बिल्कुल फ्री रहते हैं। आप लोग भी आपस में वहाँ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा है आप लोगों के लिए। सब लोगों से बोलना चाहूँगी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा guys. Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।